Hello everyone, welcome to my channel. तो मैंने यहाँ पे लिया है एक कटोरी हरी मटर। हरी मटर को मिक्सी जार में ऐड करके इसका एक दरदरा पेस्ट बना लेती हूँ। इसके बाद मैंने यहाँ पे सरसों ऑयल गरम कर रखा है, इसमें ऐड कर दूँगी आलू। आलू को मैंने यहाँ पर लंबे लंबे पीसेस में काट रखा है, आप चाहे तो कोई सा भी शेप दे सकते हैं। आलू को मैं यहाँ पर 80% कुक करके निकाल लूँगी। तो लगभग आलू हमारा फ्राई हो चुका है, तो मैं शिफ्ट कर देती हूँ दूसरे प्लेट में। आलू निकालने के बाद कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल बच गया है, तो उसी ऑयल में ही मैं मटर के पेस्ट को ऐड करके थोड़ी देर के लिए फ्राई करूँगी। अब मटर का पेस्ट भी फ्राई हो चुका है तो निकाल लेती हूँ दूसरे प्लेट में। फिर दो चार चम्मच ऑयल गरम करके उसमें मैंने ऐड कर दिया है तेज़पत्ता, थोड़ा सा जीरा और हींग। फिर मैं यहाँ पे ऐड करूँगी कटा हुआ हरी मिर्च और कटा हुआ प्याज। सब कुछ ऐड करके मैं अच्छे से फ्राई कर दूँगी। प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करूँगी। प्याज फ्राई हो चुका है। अब मैं यहाँ पे ऐड कर देती हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करके थोड़ी देर फ्राई करूँगी। जैसे ही फ्राई हो जाएगा मैं यहाँ पे ऐड करती हूँ टमाटो पेस्ट। मैंने यहाँ पे दो टमाटर लेकर पेस्ट किया है। इसके बाद मैं ऐड कर दूँगी कुछ मसाले, जैसे कि हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर और नमक। सब कुछ ऐड करने के बाद अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर के लिए फ्राई करूँगी। टमाटो पेस्ट अच्छे से फ्राई होने तक इसको फ्राई करूँगी। अब ये अच्छे से फ्राई हो गया है। थोड़ी देर और फ्राई करके फिर मैं यहाँ पे ऐड कर दूँगी फ्राई करके रखा हुआ मटर का पेस्ट। अच्छे से मिक्स करके फिर मैं यहाँ पे ऐड कर दूँगी पानी। अब मिक्स हो चुका है तो मैं ऐड कर देती हूँ यहाँ पर वन एंड हाफ ग्लास पानी। मैंने यहाँ पे वन एंड हाफ ग्लास पानी ऐड किया है, आप चाहे तो कम ज़्यादा कर सकते हैं। पानी ऐड करने के बाद सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करके थोड़ी देर छोड़ देंगे ताकि उसमें एक बॉयल आ जाए। और जैसे ही बॉयल आ जाएगा मैं यहाँ पे ऐड कर दूँगी फ्राई करके रखा हुआ आलू। तो मैंने आलू ऐड कर दिया है। अब इसको हम पाँच से सात मिनट ढका के पकाएंगे।
अब टाइम ओवर हो चुका है, आप देख सकते हैं ऑयल ऊपर आ गया है, मतलब सब्जी पक चुका है। तो मैं यहाँ पे ऐड कर दूँगी गरम मसाला पाउडर और कटा हुआ हरा धनिया। अब हमारा ये रेसिपी बनके रेडी हो गया है। तो आप सोच रहे होंगे मैंने ये कौन सा रेसिपी बनाया है, इसका नाम क्या है। तो इसका नाम है मटर का निमोना। इस सब्जी को आप रोटी या चावल किसी के साथ भी खा सकते हैं। चावल और रोटी दोनों के साथ ये अच्छा लगता है। तो फिर मिलती हूँ आप सबसे एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बाय।